तो यहाँ पर हम देखेंगे कि आयंस जो हैं same electron, iso mean, iso mean same electron मतलब सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है, किस पे, आयंस पे। आयन क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इनके ऊपर चार्ज है, ठीक है ना। तो अगर इस तरह का क्वेश्चन आ जाए कि इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में इनको अरेंज करो इन आयंस को, तो आपको क्या करना है, देखिए जैसे हम बात करें नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन है, लेकिन यहाँ पे इसके इलेक्ट्रॉन कितने हैं, टेन। क्यों, क्योंकि इसके ऊपर थ्री माइनस थ्री का चार्ज है, यानी कि तीन इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर और आगे तो टेन इलेक्ट्रॉन है। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट यानी कि एट इलेक्ट्रॉन, तो माइनस टू का चार्ज, टोटल कितने हो गए, टेन इलेक्ट्रॉन। इसी तरह इन सारों के इलेक्ट्रॉन जो है वो टेन। सिलिकॉन एटॉमिक नंबर फोर होता है और फोर्टीन होता है, तो इसका पॉजिटिव फोर है, यानी कि फोर इलेक्ट्रॉन कम है इसमें, यानी कि इसमें भी टेन इलेक्ट्रॉन है। तो आइसो इसलिए कहा गया आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस, आयंस क्यों कहा, इनके ऊपर चार्ज है। अब इनको इंक्रीज या डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना हो साइज के हिसाब से, या फिर क्वेश्चन आ सकता है कि इनको लिखो उनके रेडियाई, रेडियाई को इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है। तो इसको क्या करना है हमने, हमें देखना होता है आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस को अगर ग्रेटर न्यूक्लियर चार्ज है, ग्रेटर जिसका ज़्यादा न्यूक्लियर चार्ज होगा उसका साइज छोटा होगा। न्यूक्लियर चार्ज क्या है, बात करें हम तो न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में क्या क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। अब देखिए सिलिकॉन और जो यहाँ पर क्या है नाइट्रोजन, इसको अगर हम कंपेयर करें तो इसके फोर्टीन एटॉमिक नंबर यानी कि फोर्टीन इलेक्ट्रॉन है, तो इसके प्रोटॉन कितने होंगे, फोर्टीन। तो इसके प्रोटीन, प्रोटॉन सॉरी प्रोटॉन फोर्टीन है, तो इसका जो है न्यूक्लियर, न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू नाइट्रोजन, तो इसीलिए यहाँ पर इसका साइज सबसे कम होगा, क्योंकि हमें देखना है कि न्यूक्लियर, न्यूक्लियर चार्ज देखना है ना, तो प्रोटॉन इसमें ज़्यादा होंगे तो इसका साइज छोटा है एल्यूमिनियम से, क्योंकि इसके फोर्टीन इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हैं और प्रोटॉन भी ज़्यादा होंगे तो एल्यूमिनियम के कंपैरिजन में, इसलिए एल्यूमिनियम के कंपैरिजन में सिलिकॉन का साइज़ छोटा रहेगा। उसी तरह साइज़ बढ़ता जाएगा किस, किस हिसाब से, नाइट्रोजन का सबसे साइज़ बड़ा होगा, ठीक है ना। तो ये देखना है आपको कि आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस का पे जब क्वेश्चन आ जाए तो आपको देखना है न्यूक्लियर चार्ज जिसका ज़्यादा होगा उसका साइज़ छोटा होगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर एक और यहाँ पर the size of cation is always smaller than its neutral atom. जैसे हम यहाँ पर बात करें तो ये न्यूट्रल, एल्यूमिनियम का न्यूट्रल एटम है, ठीक है ना, एटम कोई चार्ज नहीं है तो न्यूट्रल है, तो इससे क्या होगा, साइज जो है कैटायन का छोटा होगा, किससे, न्यूट्रल एटम से। तो ए पॉजिटिव आ गया, ये मतलब इसमें एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया तो पॉजिटिव चार्ज है तो ये कैटायन बन गया, तो इसके कंपैरिजन में इसका साइज छोटा है ए यूनी पॉजिटिव का, फिर उससे छोटा डाई पॉजिटिव का, उसके बाद यहाँ पे तीन जो इस पे थ्री पॉजिटिव चार्ज है तो सबसे छोटा साइज इसका होगा, ठीक है ना। तो ये देख लें। इसी के बेस पे एक क्वेश्चन आया था, ये देखिए टू थाउजेंड फोर्टीन में क्वेश्चन आया था, which of the following order of ionic radii is correctly represented, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको बताना था, तो यहाँ पे ये देखिए क्या ये सही है, अभी हमने पढ़ा था क्योंकि जो न्यूट्रल का जो है वो साइज़ बड़ा होता है as compare to positive cation से, तो ये तो गलत है पहला। इसी तरह आप इसको भी देखेंगे, ठीक है ना, अभी हमने देखा था कि इस, इनका न्यूक्लियर चार्ज, तो इसमें से बताइए आपके आंसर कौन सा होगा। तो एक्चुअल में इसमें से कोई भी सही नहीं है, ठीक है ना। आप देखिए इसे बताइए कि क्यों सही नहीं है, इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, ओके।